दोस्तों फाइनली जो है सो हम लोग निकल रहे हैं। अभी शाम के 5 के करीब हो रहा है। तो आज का जो शाम है वो घूमने के नाम कर देते हैं, कल से तो फिर वही सुबह शाम चलेगा। हेलो दोस्तों, welcome back to the another blog. तो आज है हम लोगों का NH जो 10वीं चल रहा है दुर्गा पूजा, उसका आज 9वीं पूजा है और आज हम लोगों का NH है। तो आज हम रूम पर ही हैं। अभी सुबह के बज रहे हैं 10:30। तो अभी आपका सीन, आप कुछ रूम में ज़्यादा ही लाइट दिख रहा होगा, जबकि हमारा जो लाइट है वो ऑफ है, फैन चल रहा है, लाइट ऑफ किए हैं, फिर भी आपको सफिशियंट लाइट रूम में दिख रहा है। उसका कारण क्या है वो आपको दिखला रहा है। देखिए ये हमारा बेड है और ये जो एक खिड़की है वो हम खोल के रखे हैं, इसीलिए आपको जो है सो ये इतना लाइट इस रूम में दिख रहा है। ठीक है, ये बंद किए हैं और ये सामने वाला एक खिड़की खोले हैं, तो इसीलिए इतना लाइट दिख रहा है हमारे रूम में। और ये अभी देखिए खाना खाए हैं, इसको यहीं पर रख दिए हैं, इसको साफ करेंगे थोड़ा देर में। तो आज क्या स्पेशल होने वाला है वो आपको बतला दें कि आज जो है सो दुर्गा पूजा लास्ट होने वाला है, जैसे कि आप सभी को पता है। तो दुर्गा पूजा लास्ट होने वाला है, तो हम घूमने के लिए जाएंगे। यहाँ पर बहुत सारा जो है सो पंडाल लगा है, बहुत सारा जगह पूजा हो रहा है, तो वहाँ पे आज घूमने के लिए हम जाएंगे। शाम को 4 बजे प्लान है। ठीक है, तो चूंकि हम लोगों का सारे गैंग में हम लोग जितना साथ में काम करते हैं जितने भी, वो सभी का आज रेस्ट है। सिर्फ जो नाइट में ड्यूटी कर रहा है उसका नाइट ड्यूटी है और जो कीमैन ड्यूटी कर रहा है उसका ड्यूटी है। बाकी सब जो गैंग में वर्क करते हैं उनका ऑफ है। तो देखते हैं कितना आदमी साथ में जा पाते हैं, तो घूमेंगे पूरा, बाकी बहुत मज़ा आएगा। हम अभी तक घूमने के लिए बाहर नहीं गए हैं। मतलब स्टेशन पे भी बहुत सारा जो है सो मूर्ति बैठा है दो, लेकिन हम मतलब घूमने के पर्पज से कभी नहीं गए। गए थे सब्जी उब्जी लाने के लिए, फिर लेकर आ जाते थे, मतलब घूमने के लिए नहीं गए। ठीक है, और वैसे भी और कुछ कुछ सामान भी लेना है तो वो भी लेंगे। और अभी सोच रहे हैं कुछ कर ले, क्योंकि बहुत कुछ अभी तक नहीं किए हैं। 10:30 बज रहा है, बुक लेकर रख दिए हैं लेकिन उसमें कुछ खास पढ़े नहीं। बाकी हम अभी जो है वीडियो एडिट करना है, पहले वो एडिट करके अपलोड कर देते हैं, क्योंकि बहुत दिनों से वीडियो हमारे चैनल पर नहीं आ रहा है। दोस्तों क्या ही बताएं आप लोगों को, एक प्रॉब्लम हो गया समझिए। हम 1-1.5 घंटा से एडिट कर रहे हैं यहाँ पे, और वो पता नहीं कैसे क्या क्या दब गया और वो मतलब हट ही गया, वो चीज़ ही हट गया। देखिए यहाँ पे एडिट कर रहे थे, एडिट कर रहे थे, करते करते वो हट ही गया। मतलब समझिए कि 1.5 घंटा का मेहनत बर्बाद, मिट्टी में मिल गया। गुस्सा इतना आ रहा है, अब फिर से इतना सब कुछ शुरू से फिर से करना होगा, फिर उसमें भी 1 घंटा एटलीस्ट लगेगा ही। तो दोस्तों फाइनली हमारा वीडियो एडिट हो चुका है और ये एक्सपोर्ट हो रहा है, मैं लगा दी है। एक्सपोर्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक के लिए हम सोच रहे हैं कि अभी कुछ इंस्टाग्राम पर लाइव आ जाए। तो दोस्तों हम तो सोच रहे थे कि लाइव नहीं आ पाएंगे, लेकिन जो है सो आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत सारा टाइम लगता है एक वीडियो को अपलोड होने में, क्योंकि नेट स्पीड तो बहुत ज़्यादा, जैसे एक भी वीडियो बनता है तो लगभग 600-700 MB का रहता है, तो उसको अपलोड होने में टाइम लगता है। तो सोचे क्यों ना इसमें इसको यूटिलाइज करके उस पर लाइव आ जाए थोड़ा। तो ये भी लाइव आ गए थे और मज़ा लगा बात करके। लगभग 20 मिनट के आसपास हम लाइव रहे थे। और अभी भी देखिए हमारा जो वीडियो है वो अपलोड होने में टाइम है, 7 मिनट और भी दिखला रहा है। 72% अपलोड हुआ है, 7 मिनट और बचा है। इसके बाद ये वीडियो पूरा अपलोड होगा। दोस्तों अब जो है सो जाने का टाइम आ गया है और अभी जो है 3:30 बज गए हैं। तो अभी हमको जाके फ्रेश होना है, इसके बाद कुछ नाश्ता कर लेना है और इसके बाद हमको नाश्ता मतलब कुछ खाना जो है बचा हुआ वो खा लेना है। इसके बाद निकलेंगे घूमने के लिए। तो बस आप मिलते हैं आगे। तो दोस्तों फाइनली जो है सो हम लोग निकल रहे हैं। अभी शाम के 5 के करीब हो रहा है। घूम के आप लोगों को भी घुमाएंगे। बाकी कुछ कुछ सामान भी लेना है तो वो भी ले लेंगे, क्योंकि बार बार छुट्टी मिलता नहीं। ये स्कूल है। आज लग रहा है कर्फ्यू लग गया है, कर्फ्यू लगा है शायद, इसलिए आदमी बहुत कम दिख रहा है यहाँ पे आज। कोई भी बाइक या कार बहुत कम ही देखने को मिल रहा है। बहुत कम क्या है आज देखी नहीं, आज नहीं सच में नहीं देख रहे हैं कोई बाइक या कार कुछ नहीं।
नहीं, नो पार्किंग लगा वहाँ पे।
और आगे नो पार्किंग लगा है, इसलिए पिछला बार हम घूमे ही नहीं थे अच्छे से, इसलिए पता नहीं चला। मार्केट में शायद भीड़ होगा, भीड़ कार कुछ नहीं होने के कारण भीड़ कम लग रहा है, आदमी कम लग रहा है, आदमी बिखरा होगा। इतना जगह में मूर्ति बैठा है कि आदमी कहाँ से पूरेगा। <laughs> अभी तक 3 जगह घूम चुके हैं। ये रोड आगे चल के शिलोंग रोड इसका नाम है, आगे चल के ये शिलोंग जाता है 200 किलोमीटर लगभग। और इधर से हम लोग आए हैं अभी, तो हम सोचे कि कुछ कपड़ा उपड़ा लेंगे। यहाँ पे एक मॉल खुला था हाल ही में, बड़ा मॉल है अंदर एम बाजार, लेकिन जो है सो बंद ही है वो आज। पता नहीं शायद प्रशासन बंद किया हुआ है कोरोना वोरोना लेकर या क्या। सारा सब कुछ सोचा हुआ प्लान चौपट हो गया। सोचे थे आज कुछ कुछ कपड़ा उपड़ा ले लेंगे, आए थे तो मॉल में या फिर मॉल में ही, लेकिन वो बंद ही है।
तो ये जो है मेन मार्केट है हम लोगों का, इस साइड से जाता है। देखिए कितना फल लगा है। तो छोटा मार्केट नहीं है, बहुत बड़ा मार्केट है ये। इधर जाके अंदर बहुत सारा सामान सब मिल जाएगा। बाकी इधर भी बहुत है, इधर रास्ता गया है। ये रोड आगे जाके इसको हम लोग मतलब जो यहाँ का आदमी है वो बोलते हैं शिलोंग रोड। तो ये आगे जाके मेघालय चल जाएगा। <laughs> वहाँ पे भी रहो, सब आदमी यहाँ पे है। और तो ये खोजते खोजते यहाँ पे आ गए। बहुत अच्छा पंडाल यहाँ बनना है। बाकी वो जो यहाँ भीड़ देख रहे हो वहाँ पे प्रसाद बढ़ रहा है। प्रसाद में क्या, खिचड़ी, जो यहाँ का फेमस है। सभी लोग मतलब यहाँ पे खिचड़ी ही बढ़ता है प्रसाद में जनरली। यहाँ पर भी बंद करके रखा है ट्रैफिक। इस साइड तो पहली बार आ रहे हैं यहाँ पे, ज़्यादा आदमी नहीं है, मजा नहीं आ रहा है कुछ एक्स्ट्रा। यहाँ कारपेट बिछा है। तो अभी जो है सो 1 घंटा हो गया हम लोगों को घूमते घूमते, और इतना ज़्यादा मूर्ति बैठा है कि इधर भीड़ भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है सामने में। तो आज का जो शाम है वो घूमने के नाम कर देते हैं, कल से तो फिर वही सुबह शाम चलेगा। इधर भीड़ लग रहा है, हाँ पुलिस भी देख रहे हैं साथ में, मेला वो भी घूम रहा है। इधर जो ये रोड है आगे आगे क्या बन रहा है, रोड ओवर ब्रिज ROB बन रहा है। तो वो मतलब रेल लाइन गया है उसके ऊपर से। तो ये जो दुर्गा मंदिर है महारानी का, वो यहाँ पे परमानेंट दुर्गा मंदिर है। तो यहाँ पे भीड़ बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे देखिए आप सैनिटाइज हो रहा है एक एक करके, इसके बाद फिर अंदर जाइए लाइन में लग के, इसके बाद दर्शन कीजिए और फिर आइए। तो यही है आसाम। बाकी पसीना पसीना हो गए बाप रे। क्या बोलते, लास्ट टाइम जो हम फ्लाइट से गए थे दिल्ली, दिल्ली से जो वापस आए थे तो दिल्ली में कुछ भी सैनिटाइज या कोविड टेस्ट उस टाइम नहीं हो रहा था। बाकी यहाँ पे आने के बाद असम में भी जो है सो पूरा कोविड टेस्ट करवाया, RT-PCR और रैपिड टेस्ट दोनों, फिर जाके वो जो है सो एयरपोर्ट छोड़ने दिया था। तो यहाँ पे थोड़ा हमको लगता है रूल सब अच्छा से चलता है।
अब जो है आदमी सब जुड़ा है। हम लोग शायद सवेरे आ गए थे। खैर कोई बात नहीं, काम में हम लोगों का हो गया। बस जा रहे हैं रूम पे, थोड़ा दूर आ गए, 200-300 मीटर के बाद। बाकी अब जो है तो भीड़ बढ़ा है। ये ब्रिज है और ब्रिज के नीचे में मूर्ति बैठा हुआ है। ये यहाँ पे कुछ स्पेशल है, जाके देखते हैं। तो इधर जो है तो मूर्ति बैठा हुआ है। बाकी इस साइड देखिए ये सेल्फी स्टैंड बनाया हुआ है, यहाँ पे जाके अपना फोटो लेना है तो जाके फोटो लीजिए बस। हम नहीं जा रहे, बहुत भीड़ है, बस इधर से जाके हम रूम पे जाएंगे, बस लास्ट था। फाइनली रूम में आ गए और जूता तो सबसे पहले, अरे यार लाइट कट गया, हट लाइट कट गया यार। मतलब इतना और सोच रहे हैं कि इतना धूप में, सॉरी इतना अंधेरा में और गर्मी में कैसे रहेंगे रूम में, पूरा पसीना पसीना हो गया। इसमें कैसे दिखेगा, यहाँ पे ऐसे करके देखिए, देखिए कितना पसीना पसीना हो गया। इतना ना चलना पड़ा ना कि ये हालत हो गया। और लाइट भी कट गया यहाँ पे, रूम में आकर और भी परेशान हो गया। अभी जस्ट कटा है लाइट। तो क्या लाइट आने से ही कुछ होगा, थोड़ा पानी पी लेते हैं और क्या बाहर में रहेंगे फिलहाल। तो दोस्तों 2-3 मिनट के अपार कष्ट के बाद फाइनली लाइट आ गया है, तो समझ सकते हैं। बाकी इतना जो पसीना आप देख रहे हैं, और बहुत सारा पसीना आ गया था, वो 5-6 किलोमीटर जो है सो घूमते रहना, और इसलिए थोड़ा ज़्यादा पसीना हो गया। जहाँ ज़्यादा कुछ हम बैठे भी नहीं, और बहुत कुछ ऐसा था जो हम दिखलाए भी नहीं, जो बहुत कुछ में क्या, तो हम लोग जो सवेरे गए थे उसके बाद उस टाइम जो है सो बहुत से लोग नहीं था, मतलब बहुत कम भीड़ था। बाद में अभी जो आते समय बहुत ज़्यादा भीड़ आ गया था, जो कि थोड़ा कम दिखला पाए। इसके बाद और भी बताते कि वो कुछ खाते थे तो उस टाइम वीडियो शूट करना ही भूल जाते थे, तो ऐसा कुछ था। बाकी खाने के लिए बहुत कुछ खाया, आइसक्रीम खाए, चाट खाए और पता नहीं क्या क्या खा लिए। और बाकी जो मेला देखना हुआ बहुत सस्ता में हो गया। दो आदमी थे, दो आदमी हम लोग घूम रहे थे और दो आदमी में 200 रुपया में हो गया, मतलब 100 रुपया में मेरा खर्चा हो गया। तो समझिए, इसीलिए बोलते हैं, आप लोग पूछते रहते हैं शादी कब कीजिएगा, शादी कब कीजिएगा, तो इतना फ़ायदा है अभी, ठीक है। तो बस आज के ब्लॉग में इतना ही। कैसा लगा आज का ब्लॉग कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अगर चैनल पर नहीं है चैनल पर सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए। और love you all, thank you so much.